Hello students, good morning and welcome back in your maths class. Today we will do chapter 10 of your maths book Simple Interest. तो आज हम करने वाले हैं हमारा मैथ्स का चैप्टर Simple Interest, जिसको हिंदी में बोलते हैं साधारण ब्याज। तो Simple Interest होता क्या है, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इंटरेस्ट क्या होता है। On deposited, some bank pays a certain amount yearly, half yearly and quarterly is known as interest. देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। यस, अब आपको साफ दिखाई दे रहा होगा ये, ठीक है। कुछ अमाउंट होता है जैसे कि हम बैंक में पैसे डालते हैं, हमें कभी हाफ ईयरली, ईयरली और कभी क्वार्टरली, यानी कि छः महीने में, तीन महीने में और साल में कुछ अमाउंट बैंक की तरफ से भी मिलता है, या फिर हम किसी से पैसे उधार लेते हैं तो हमें उसे ब्याज यानी कि इंटरेस्ट देना होता है। तो वो इसमें Simple Interest में कुछ चीज़ें होती हैं जो ज़रूरी होती हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं दिखाती हूँ आपको principal, amount, time and rate of interest. सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रिंसिपल क्या होता है। इट्स नॉट अ स्कूल वाला प्रिंसिपल, ये है प्रिंसिपल यानी कि अमाउंट में जो होता है। The amount of money lent और borrowed is known as principal. कि हम जो अमाउंट किसी को उधार देते हैं या किसी से उधार लेते हैं वो क्या होता है हमारा प्रिंसिपल। जैसे कि किसी से थाउजेंड रुपीज़ आपने लिए, ठीक है, इंटरेस्ट के साथ आप उसको, अ, बारह सौ रुपये यानी कि one thousand two hundred rupees return करोगे, तो जो थाउजेंड रुपीज़ है वो आपका क्या है, principal. Simple interest when the interest remains the same every year, और जो इंटरेस्ट हर साल एक ही रहता है उसे कहते हैं हम Simple Interest, ठीक है। जैसे कि आपने हज़ार लिए थे, आपने बारह सौ रुपये दिए हैं उसको, तो दो सौ रुपये क्या दिए थे आपने एक्स्ट्रा, तो वो कुछ इंटरेस्ट लगा था उसके अकॉर्डिंग आपके टू हंड्रेड रुपीज़ बने, तो आपने उसे एक्स्ट्रा दिए। अमाउंट, अब अमाउंट क्या होता है, if the interest due is added to the principal to money lender then the total amount which is received और paid back to the money lender. तो अमाउंट यानी कि प्रिंसिपल में इंटरेस्ट जोड़ दिया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, अमाउंट। जैसे कि थाउजेंड रुपीज़ लिए थे, टू हंड्रेड रुपीज़ उसमें ऐड किया इंटरेस्ट, तो कितना हो गया, twelve hundred, one thousand two hundred rupees हुआ। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा अमाउंट, यानी कि ट्वेल्व हंड्रेड जो था आपका अमाउंट, ठीक है। टाइम, टाइम का मतलब होता है the period after which the amount is to be paid back, कि आपने कितने टाइम के लिए वो पैसे लिए, एक महीने के लिए, एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए, it's depends on the borrower. तो जो पर्सन लेता है उधार उस पर डिपेंड करता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि जो पैसे लिए थे वो कितने रेट इंटरेस्ट रेट पे लिए थे, जैसे three percent, four percent, five percent, six percent, कितने पे।
It is a fix at the time of lending और बोरोइंग मनी। तो ये क्या होता है, जब हम पैसे लेते हैं तभी ये बता दिया जाता है कि भाई मैं इतने पैसे इतनी इंटरेस्ट रेट पे लूँगा, ठीक है, परसेंटेज कुछ होता है। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिए Simple Interest निकालने का फॉर्मूला होता है principal multiply rate of interest multiply time equal upon hundred. तो हंड्रेड क्यों लगता है, क्योंकि रेट के साथ क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ परसेंटेज का साइन लगा होता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ क्या लगा होता है, परसेंटेज का साइन, तो इसलिए जब ये परसेंटेज होता है तो हंड्रेड लगता है। मैं आज आपको इसका क्वेश्चन वन कराऊंगी, calculate the simple interest on the each of the following. ये आप देख सकते हैं rupees one thousand six hundred at fifteen percent per annual. Per annual मतलब कि एक साल के fifteen percent for five year, तो पाँच साल के हमें निकालने हैं सिक्सटीन हंड्रेड के। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे कि कैसे मैंने ये सब किया है आपके लिए। यस, सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिख लिया है वन, देख सकते हैं sixteen hundred at fifteen percent per annual for five year. और यहाँ पे ध्यान देना कि मैं टेन पॉइंट वन के question number one two three तीनों कराऊंगी, तीनों के अलग अलग पार्ट करूँगी। फर्स्ट है, सबसे पहले हम फॉर्मूला लिख लेते हैं एस आई इक्वल में, यानी कि Simple Interest. Simple Interest का क्या आता है फॉर्मूला बताया था मैंने, P multiply R multiply T upon hundred. ठीक है, मैं अब इसको लिखती हूँ। देखिए प्रिंसिपल हमारा क्या होता है, जो अमाउंट लिखा होता है, यानी कि सिक्सटीन हंड्रेड हमारा प्रिंसिपल है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है हमारा, परसेंटेज, मैंने आपको बताया था परसेंटेज, यानी कि fifteen and hundred multiply time कितना है, टाइम बताइए कितना, फाइव। फाइव। अब हम इसमें जो नंबर जिससे कटेगा आप उसको काट दोगे, बाकी छोड़ दोगे। सबसे पहले मैं सिंपल ट्रिक से आपको कराती हूँ कि आप कैसे कर सकते हैं। फाइव से भी कर सकते हैं, अदर आप अदर नंबर से भी कर सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पे दो ज़ीरो से दो ज़ीरो काट सकती थी डायरेक्ट, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन चलता, ठीक है, बट मैं आपके लिए सिंपल वे में करके दिखाती हूँ। फाइव का टेबल है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब फोर के टेबल में सिक्सटीन आता है, यस, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन ज़ीरो ज़ीरो। अब जो रिमेनिंग नंबर बचे उन्हें हम क्या करेंगे? मल्टीप्लाई, यानी कि four hundred multiply three equal to four three ज़ा ट्वेल्व। दिख रहा है आपको? ये देखिए ट्वेल्व हंड्रेड यानी कि one thousand two hundred rupees. ठीक है, ये अब मैं इसी का एक और बता रही हूँ कि आप ऐसे भी कर सकते थे बेटा, sixteen hundred multiply fifteen multiply five upon hundred. Simple trick is two zero से टू ज़ीरो कट। ठीक है, अब इन तीनों नंबर को आप क्या करोगे? मल्टीप्लाई कर दीजिए। Sixteen multiply fifteen multiply five, answer आपका ये आएगा ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़। ओके, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन है। आप क्वेश्चन नंबर वन के यानी कि question one two three notebook में की कीजिएगा। मैं आपको क्वेश्चन नंबर टू और थ्री भी करके बताती हूँ।